अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम लोग Geography के जो हमारा water resource system sorry water resource हम पढ़ रहे थे क्लास टेंथ के, तो वाटर रिसोर्स वाटर रिसोर्स में हमने ऑलमोस्ट सारा हमारा टॉपिक जो है कंप्लीट हो चुका है। तो लास्ट इसमें हमारा जो टॉपिक आज है, आज हम डिस्कस करने वाले हैं that is rain water harvesting. तो रेन वाटर हार्वेस्टिंग को मैंने इन जनरल आपका सॉरी जो पिछले लेक्चर में या पिछले वीडियो में मैंने आपको हमारा पूरा इन जनरल जो वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम है ये हमने पढ़ा था। तो आज हम आ, जो पढ़ने वाले हैं roof top rain water harvesting system, ठीक है। Roof top water harvesting system को हम अलग से पढ़ रहे हैं। तो हम अलग से इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि इसके ऊपर जो है आपके जो मतलब जो एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछते हैं क्या वो इसी से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, तो इस वजह से हम इसको अलग से डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। तो बाकी इसमें मैंने आपको ये बताया था कि जो roof sorry rain water harvesting system है ये अलग अलग रीजन्स में वेरी करते हैं, ठीक है। अलग अलग रीजन हमारे जो कंट्री के पार्ट्स है, ठीक है, या पूरे वर्ल्ड में भी अगर आते ज़रा तो ठीक है, हमारे कंट्री के जो पार्ट्स अलग अलग पार्ट्स में अलग अलग तरीके जो है अपनाए जाते हैं वाटर हार्वेस्टिंग के, ठीक है, रेन वाटर हार्वेस्टिंग का। तो आ, हमने ये सारी चीज़ें जो है पिछले लेक्चर में जैसे आते गुल्स एंड कुल्स का हमने देख लिया, ठीक है, जो माउंटेनस रीजन्स में बनाते हैं। तो इसी तरह से अलग अलग टाइप्स जो है अकॉर्डिंग टू the environmental या जोग्राफिकल कंडीशन के हिसाब से अलग अलग तरीके जो है अपनाए जाते हैं वाटर रेन वाटर हार्वेस्टिंग का। तो आज जो रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम हमारे पास है roof top rain water harvesting system. अब roof top rain water harvesting system जो है कहाँ पे आप होते हैं ज़रा तो क्या वो हमारे जो arid and semi arid regions में, ठीक है। तो arid and semi arid regions में, ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल राजस्थान है, ठीक है, राजस्थान के बहुत सारे ऐसे एरियाज है, बहुत सारे ऐसे पार्ट्स है जहाँ पे roof top rain water harvesting जो है मोस्ट कॉमनली जो है यूज़ के करते हैं या इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। सो वहाँ पे जो roof top rain water harvesting system है तो ये कैसे आ, करते हैं ज़रा, जैसे फॉर एग्जांपल आपके बुक पे इस तरह से दिया है, ये छत है, तो छत के ऊपर जो है इस तरह से ये मतलब इस तरह से कंस्ट्रक्ट करते हैं छत को। तो यहाँ से जब बारिश पड़ती है तो बारिश को थ्रू अ पाइप, ठीक है, इसको टंकास में क्या करते हैं, कलेक्ट करते हैं। नाउ ये टंकास क्या है, तो टंकास बच्चे, टंकास मतलब ये क्या करते हैं, एक बहुत बड़ा रूम जैसा, ठीक है, बनाते हैं टंकास यानी टैंक की तरह, ठीक है। तो वहाँ पे इसको टंका कहा जाता है। तो Tankas is a part of roof top rain water harvesting system in Rajasthan, ठीक है। तो यहाँ पे ये तो या तो ये अंडरग्राउंड बनाया जाता है या uh, हमारे जो कोर्टयार्ड्स होते हैं वहाँ पे, ठीक है। तो इसमें ये क्या करते हैं कि टंकास को जो है रूफ टॉप से कनेक्ट करते हैं पाइप के ज़रिए और वाटर को जो है इस टंकास में ट्रांसपोर्ट करते हैं, ठीक है। सेम इसी तरह से जैसे यहाँ पे है, ठीक है। इस तरह से पानी यहाँ पे जमा हो गया, फिर पाइप के ज़रिए कलेक्ट करते हैं, फिर टंकास में इसको जमा करते हैं, ट्रांसपोर्ट करते हैं थ्रू अ पाइप, ठीक है। तो इससे क्या होता है कि राजस्थान में जो है इस जो कलेक्टिंग वाटर या रेन वाटर हार्वेस्टिंग का जो है, जो पानी है, जो टंकास में ये पानी जमा करते हैं, इसके इनको बहुत सारे या एडवांटेजेस, बहुत सारे फ़ायदे मिलते हैं। इसके बहुत सारे फ़ायदे इस तरह से है, जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल वहाँ पे जो पानी होते हैं ख्यारिक वो सॉल्ट वाटर यानी सॉल्टी होते हैं, तो वो पीने के लायक नहीं होते हैं। सो इनके लिए जो सोर्स ऑफ वाटर है, रिलायबल सोर्स ऑफ वाटर बन जाते हैं ये जो रेन वाटर है, ठीक है। तो रिलायबल सोर्स इसलिए बनते हैं, जैसे मैंने बताया कि वहाँ पे पानी जो है पीने लायक लायक नहीं होते हैं, तो इस वजह से ये लोग अपने जो वाटर नीड्स है वो इस तरह से पूरा करते हैं या इस रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम से, ठीक है। दूसरा जो इसका एडवांटेज है बीट the summer heat, तो इससे इनको समर में भी, ठीक है, जैसे गर्मी से निपटने के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। वो कैसे करने का, तो जो टंकास के ऊपर जो रूम होगा या टंकास के एडजेसेंट में जो रूम होगा वहाँ पे बिल्कुल इस, ठीक है, वाटर टैंक की वजह से बिल्कुल कूल होता है वो जो कमरा है, ठीक है। तो उस वजह से ये लोग गर्मी से भी निपट लेती है, तो वहाँ पे इस तरह से इनको फ़ायदा मिलती है। नेक्स्ट इसमें क्या है कि राजस्थान में जो रेन वाटर है इसको पलार पानी भी कहा जाता है, ठीक है। आप लोग बुक से भी रीड कर सकते हैं इस चीज़ को। सो बच्चे, ये जो roof top rain water harvesting system है ये राजस्थान में ही नहीं बल्कि हमारे इंडिया के अदर पार्ट्स में भी, बाकी पार्ट्स में भी क्या करते हैं इस चीज़ को इंस्टॉल किया हुआ है। जैसे फॉर एग्जांपल आपके बुक में और एक चीज़ दिया है गेंडाथुर के बारे में, ठीक है। तो गेंडाथुर क्या है, गेंडाथुर मैसूर कर्नाटका में एक छोटा सा विलेज है, ठीक है, एक बैकवर्ड विलेज। सो गेंडाथुर जो है क्या है, कर्नाटक, गेंडाथुर मैसूर कर्नाटका में एक छोटा सा या एक बैकवर्ड विलेज है जहाँ पे 200 घरों में ये rain water, roof top rain water harvesting को इंस्टॉल किया गया है, ठीक है, हार्वेस्टिंग सिस्टम को। तो इसमें क्या है कि इस गांव में ये लोग क्या करते हैं, जितना एनुअल प्रेसिपिटेशन होती है वहाँ पे उसको पूरी तरह से, पूरी एफिशिएंटली ये लोग क्या करते हैं, कलेक्ट करते हैं, यानी मतलब ज़्यादा से ज़्यादा कलेक्ट करने की कोशिश करते हैं। जैसे अगर thousand M M annual precipitation वहाँ पे होती है तो ये लोग क्या करते हैं, उसमें से एटी परसेंट जो है वाटर कलेक्ट करते हैं, ठीक है, efficiently collect collection eighty percent collection efficiently.
सो इस वजह से क्या होता है कि इनको पूरे साल में हर एक घर में fifty thousand litres water litre जो है वाटर इनको कलेक्ट हो जाती है हर हाउस में, एवरी हाउस होल्ड एनुअली, ठीक है, पूरे साल में फिफ्टी थाउजेंड। तो इससे जो है मतलब जो water harvesting, rain water harvesting system है, ये बहुत ही जैसे सिस्टम है ना, रिलायबल सोर्स ऑफ वाटर हो जाती है बहुत सारे ऐसे एरियाज़ में जहाँ पे पानी की स्कैसिटी बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। तो और ये चीज़ जो है जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल हमारा जो वाटर स्कैसिटी है, इसमें बहुत सारे आपको मैंने जो जैसे एस्पेक्ट्स बताए थे, इन एस्पेक्ट्स में से जैसे फॉर एग्जांपल कुछ क्वांटिटेटिव एस्पेक्ट्स थी, कुछ हमारे जैसे फॉर एग्जांपल क्वालिटेटिव एस्पेक्ट्स थी, जिसकी वजह से पानी जो है हमें पानी की स्कैसिटी स्कैसिटी फेस करनी पड़ती है। तो इन सारी चीज़ों को, ठीक है, जो वाटर स्कैसिटी है, वाटर शॉर्टेज है, इस चीज़ को ओवरकम करने के लिए ये जो मेथड्स है जैसे वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम का, ये बहुत ही रिलायबल या बहुत ही आ, मतलब एफिशिएंट मेथड्स हो सकती है अगर इस चीज़ को हम लोग एफिशिएंटली यूज़ करें या एफिशिएंटली अगर हम कलेक्ट करने की कोशिश करें, ठीक है। सो इसी तरह से बच्चे आपकी बुक पे ये दिया है तमिलनाडु में जो है ना, तमिलनाडु हमारा जो इंडिया में फर्स्ट स्टेट है जिन्होंने जो रो रेन वाटर हार्वेस्टिंग यानी roof top rain water harvesting system को जो है हर घर में कंपलसरी बनाया था, ठीक है, यानी लीगली लीगल प्रोविज़न, ठीक है, having compulsory legal provision for roof top rain water harvesting, ठीक है। अगर जो भी डिफ़ॉल्टर्स होगा, जो इंस्टॉल नहीं करते हैं, उनको लीगल प्रोविज़न के हिसाब से पनिशमेंट भी दिया जाता है, ठीक है। So this was all about this chapter water resource. और I hope आपको ये जो लास्ट वाला टॉपिक जो है हमने दो वीडियोस में आपको बताया रेन वाटर हार्वेस्टिंग का, I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो इससे पहले वाला चैप्टर्स तो हमने क्लास में ही डिस्कस कर लिए थे स्कूल में, तो उसमें आपको कोई डाउट नहीं है। इसमें अगर कोई डाउट होता है किसी को तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं या हमारे जो व्हाट्सएप ग्रुप है इसमें भी आप पूछ सकते हैं, ठीक है। So thank you, thank you very much.